डियर सब्सक्राइबर, तो कैसे हैं आप लोग। फ्रेंड आज हम बात करने वाले friend BSF border security form को लेकर के फ्रेंड, जो कि आप जो वैकेंसी निकल के फ्रेंड आया तो इसका फॉर्म आप लोग फ्रेंड कैसे करेंगे। ये फ्रेंड देख सकते हैं नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे फ्रेंड देखने के लिए मिल जाता है। आपका फ्रेंड जितने फ्रेंड ऐसे कैंडिडेट हैं जो बीएसएफ में फ्रेंड जो कि फॉर्म भरना चाहते हैं, जो जो फ्रेंड वेरियस जैसे पोस्ट फ्रेंड जो वैकेंसी निकल के आया हुआ है, इसका फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड किस तरह का जो इसका नोटिफिकेशन है और किस तरह का इसका जो गाइडलाइंस है। तो मैं बेसिकली फ्रेंड आपको जो कि यहाँ पे फॉर्म भर के बताने वाला हूँ कैसे आप लोग फ्रेंड बीएसएफ का फॉर्म भर सकते हैं। जितने फ्रेंड कैंडिडेट आपको इस तरह से ऑफिशियली वेबसाइट पे आना है और यहाँ पे फ्रेंड आप नीचे आएंगे तो देख सकते हैं इसमें फ्रेंड जितनी भी तरह का वैकेंसी चल रहा है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। जिस पे भी आपको अप्लाई करना है उसके सामने अप्लाई बटन देखने के लिए मिलता है, सिंपली आप उस पर क्लिक करके अप्लाई इजीली कर सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड आपको क्या करना है, यहाँ पे कैंडिडेट लॉगिन पे क्लिक करना है। अगर आपने बीएसएफ में इससे पहले रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो सिंपली अपना यहाँ पे ईमेल आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको I am not robot पे क्लिक कर देना है, इस तरह से आपका टिक हो जाएगा। उसके बाद आप अपना ईमेल आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेंगे। अगर नए कैंडिडेट है तो सिंपली आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से कैंडिडेट का जो है कि नाम टाइप करेंगे, मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, ईमेल आईडी टाइप करेंगे, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, ईमेल और मोबाइल पे ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे फ्रेंड आपके ईमेल आईडी पे पासवर्ड आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड सिंपली आपको फिर यहाँ से फ्रेंड आपको लॉगिन करना होता है, तो सिंपली अपना आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेंगे आप। जैसे फ्रेंड आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो आपके यहाँ पे ईमेल और मोबाइल पे फ्रेंड ओटीपी आता है, दोनों में फ्रेंड सेम ओटीपी आता है। सिंपली अपना यहाँ पे ओटीपी को फिल करेंगे, I am not robot पे क्लिक करेंगे और सबमिट करेंगे। आप सिंपली सबमिट करते ही फ्रेंड आपके सामने कुछ इस तरह से नोटिफिकेशन खुल के आ जाता है फॉर्म से रिगार्डिंग, इसको क्लोज कर देंगे। इस तरह से आपको यहाँ पे फ्रेंड प्रोफाइल देखने के लिए मिल जाता है। जो भी डिटेल्स आपने पहले फिल किया होगा फ्रेंड वो सारा डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। इस तरह से फ्रेंड देख सकते हैं नीचे में आपने जो फिर फॉर्म को भरा होगा फ्रेंड वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, आपको यहाँ पे फ्रेंड प्रोफाइल अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड आपको काफी ज्यादा आसान हो जाता है फॉर्म भरने के लिए, जो अगर इससे पहले भरें, क्योंकि आपका काफी सारा डिटेल्स ऑलरेडी फिलअप रहता है। ठीक है, तो आपको सिंपली यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर देना है। प्रोफाइल अपडेट पे फ्रेंड आप जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे पूरा डिटेल्स खुल के फ्रेंड आ जाता है। तो आपको फ्रेंड यहाँ पे कुछ भी फिल नहीं करना होता है। जितने फ्रेंड कैंडिडेट अगर लॉगिन करके आप जाते हैं तो आपका सारा डिटेल्स ऑलरेडी फिलअप रहता है। अगर आपको उसमें किसी भी तरह का मॉडिफाई चेंजेस करना है तो आप चेंज कर सकते हैं, या फिर मैं फ्रेंड जो कि पुराने वाले वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको देख करके आप फिल करेंगे किस तरह से आपको डिटेल्स को फिल करना है। तो सिंपली आपको स्क्रॉल करके नीचे भी आ जाना है। देख सकते हैं यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल है, एड्रेस भी आपका फिल होगा, अदर डिटेल्स, क्वालिफिकेशन सारा चीज। तो आपको नीचे आना है फ्रेंड चेक करते हुए इस तरह से देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ से फ्रेंड ये सारा चीज को फ्रेंड आपको नो कर देना। एक्स सर्विसमैन, दिव्यांग, या अगर आप जो कि पीएच कैंडिडेट दिव्यांग आते हैं तो इस तरह से सभी को नो करते हुए सेवन नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। सिंपली सेवन नेक्स्ट करेंगे फ्रेंड, अगले स्टेप में यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं आपको फ्रेंड यहाँ पे एड्रेस वगैरह सारा चीज आपको फील्ड देख, देखने के लिए मिलता है। तो सिंपली फ्रेंड यहाँ पे भी आपको सेवन नेक्स्ट कर देना है। लॉगिन कैंडिडेट को फ्रेंड काफी परेशानी नहीं होने वाला किसी भी तरह का, आप सिंपली लॉगिन करेंगे, आप इजीली फ्रेंड आप लोग अपना फॉर्म को जो कि आसानी तरीके से भर सकते हैं। इस तरह से देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड आपसे जो कि हाइट मांगा जाता है और आपका जो वेट होता है फ्रेंड वो मांगा जाता है। तो जो भी फ्रेंड आपका हाइट और वेट आएगा उसको यहाँ पे फ्रेंड बता देना है सेंटीमीटर केजीस में।
ठीक है, इस तरह से बता देंगे। उसके बाद किसी भी तरह का अगर आपको ब्लैक लिस्ट किया गया है कोई भी एग्जामिनेशन से, किसी भी तरह का गुजराती दंगों में, तो ये सभी चीज़ को नो पे फ्रेंड आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे सारा डिटेल्स को अच्छे से मिलाने के बाद इस तरह एनसीसी अगर आपने किया हुआ तो यहाँ पे यस करके बताएंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर देंगे। स्पोर्ट एडवर्टाइजमेंट अगर आपके पास कोई भी स्पोर्ट कोटा का या सर्टिफिकेट वगैरह है तो यहाँ से बताएंगे, खेलकूद आपने किया है बताएंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करेंगे। सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। सिंपली आप सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड अगले स्टेप में फ्रेंड आपको यहाँ से क्वालिफिकेशन बताना होता है। इस तरह से देख सकते हैं क्वालिफिकेशन फ्रेंड आपको ऐड करना होता है। मान लीजिए आप क्लास टेन ऐड करना चाहते हैं, ग्रेजुएशन ऐड करना चाहते हो, तो इस तरह से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद उसका सर्टिफिकेट नंबर देंगे, किस साल आपने पास किया वो यहाँ से बताएंगे, कौन से स्टेट से आपने पास आउट किया, इस तरह से स्टेट आपको देखने मिल जाता है, यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। आपका बोर्ड कौन सा स्टेट है, सेंट्रल है, जो भी है, इस तरह से देख सकते हैं आपको यहाँ पे, या अदर स्टेट बोर्ड सेलेक्ट करके आप यहाँ पे जो कि नाम टाइप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, आप बता देंगे। उसके बाद यहाँ पे ऐड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से नीचे हम देख सकते हैं आपका फ्रेंड यहाँ पे ऐड हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं फ्रेंड बता रहा हूँ, मैंने पहले ऐड करके, ठीक है। तो आप इस तरह से जो भी आपका यानी कि आपका ग्रेजुएशन पोस्ट पे भी है, इंटरमीडिएट पोस्ट पे भी है, ठीक है, तो आपको सिंपली यहाँ पे इस तरह से देखने के लिए मिल जाता है। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से जिस जो भी फ्रेंड आपने ट्रेड किया हुआ है, आईटीआई है, बैचलर एजुकेशन है, किसी भी तरह का पीएचडी है, देख सकते हैं डिप्लोमा जैसे ग्रेजुएशन जैसे मास्टर पोस्ट ग्रेजुएशन है यानी कि मास्टर डिग्री, अगर ये सब किया हुआ है तो आपको बताना है सेम तरीके से। और यहाँ पे सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे फ्रेंड क्लिक करेंगे, यहाँ पे फ्रेंड एक्स वर्क एक्सपीरियंस के बारे में पूछा जाता है, अगर आपके पास है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो पे सिंपली क्लिक करेंगे। यस करेंगे तो यहाँ पे डिटेल्स खुल के आ गई, ये सब फिल करना होता है, आप अपने अकॉर्डिंग देख लेंगे, है तो बता देंगे, नहीं तो सिंपली नो पे क्लिक करेंगे, आपका डिसेबल हो जाएगा। फिर यहाँ पे सेव करेंगे, उसके बाद सेवन नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। सेवन नेक्स्ट पे फ्रेंड जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने फोटो सिग्नेचर और उसके बाद आपको जो जो भी आप क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट करते हैं उसका फ्रेंड यहाँ पे सर्टिफिकेट अपलोड करना होता है। मार्कशीट नहीं करना है फ्रेंड, सर्टिफिकेट अपलोड करना है, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग सर्टिफिकेट, उसके बाद जो भी फ्रेंड आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट होता है या फिर ओबीसी वाले एनसीएल सर्टिफिकेट को अपना यहाँ पे इजीली अपलोड करेंगे। सिंपली आपको नीचे जाना है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे फ्रेंड तीस से लेकर के सौ के बी के बीच में फ्रेंड आपको जो कि फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, और बीस से लेकर के पचास के बी के बीच में आपका जो भी फ्रेंड वर्क एक्सपीरियंस है वो सब चीज़ को फ्रेंड यहाँ पे आपको अपलोड करना है, ठीक है। अच्छी तरह से आप देख लेंगे, डिटेल्स को यहाँ पे बता दिया गया है किस तरह से, और पीएनजी जेपीजी पीडीएफ फाइल में अपलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको फ्रेंड सिंपली डिक्लेरेशन दे देना है, फिर से यहाँ पे सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। सेवन नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड अगले स्टेप में देख सकते हैं प्रोफाइल कंप्लीट सक्सेसफुली, आपको इस तरह से फ्रेंड आपको ऑप्शन शो कर जाता है। यहाँ पे प्रोफाइल फ्रेंड आपका अपडेट सक्सेसफुली हो गया, इस तरह से आपको देखने के लिए मिल जाता है। आपको फ्रेंड अब कहीं कुछ नहीं करना है, आपका फ्रेंड यहाँ पे प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली हो चुका है, अपडेट हो चुका है। जिसका फ्रेंड पेमेंट लगता है तो उसको वहाँ पे पेमेंट कर देना था। बाकी आप इस तरह से जो कि फॉर्म को भर सकते हैं। जितने भी friend candidate already log in करके फ्रेंड फॉर्म भरेंगे तो आपको ज्यादा कुछ भरना नहीं होगा, सिर्फ आपको जो कि चेक कर लेना है, पेमेंट कटाना है और आपका यहाँ से फ्रेंड रिसीविंग वगैरह आपको सारा चीज मिल जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे आपको अनपेड दिखा रहा है। सिंपली फ्रेंड आपको यहाँ पे पेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जिसका फ्रेंड पेड होगा तो इसको फ्रेंड देख लेना है अच्छी तरह से आपको, ठीक है। ये फ्रेंड थोड़ा देर के बाद आप चेक करेंगे तो यहाँ पे फ्रेंड आपका जो है कि लिंक एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद आपको पेमेंट कर देना है। तो पेमेंट करने के बाद आपको यहीं से रिसीविंग डाउनलोड करने के लिए मिलेगा ऑप्शन, देख सकते हैं। अभी यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपका ओपन नहीं होगा, तो इसलिए आप लोग अच्छी तरह से देखेंगे, उसके बाद पेमेंट पे क्लिक करके पेमेंट फ्रेंड कर लेंगे। तो I hope friend आप लोग समझ गए होंगे कैसे फ्रेंड आप लोग बीएसएफ का फॉर्म भर सकते हैं लॉगिन वाले कैंडिडेट।
और नए वाले कैंडिडेट अगर भरना चाहते हो शुरू से पूरा डिटेल्स फिल करते हुए तो आपको देख लेना है, वीडियो पुराने वाले लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेक करके फ्रेंड आप लोग अच्छी तरह से फॉर्म को फ्रेंड भर सकते हैं। तो आई होप कि आपको वीडियो फ्रेंड अच्छा लगा हो। फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक करके बताएं। चैनल पे फ्रेंड नए तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए friend thank you so much.